बिस्मिल्ला रामारे रहीं, असलामुलेकम, इर्फान अजाद आपकी कित्मत में हादर है दोस्तों, आज मेरे पास एक 12.04 माडल हेक्जा का आया है होमेज कंपनी का UPS है तो ये डेड है, इसको मैं आपको चेक भी करा देता हूँ एक दफा कि ये UPS डेड है, बिल्कुल भी आन नहीं हो रहा है ये मैंने इसको स्प्लाई दी ये देखें, ये बिल्कुल भी आन नहीं हो रहा है या अगसाने आन आफ कर रहा हूँ, लेकन ये आन नहीं हो रहा है तो जब UPS आन ना हो रहा हो तो सबसे पहले नदर जो हमारी जाती है वो बॉर्ड में किस जगा पे जाती है लेकन उससे पहले मैं आपको एक और रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप लोग ब्राए मिरबानी मेरी वीडियो को स्कीप करके ना देखा करें वीडियो को मकमल व वीडियो देखा करें ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ आ जा जाएं तो पैनल को मैं बाहर नकाल लूँगा जी ताकि मुझे बॉर्ड को निकालने में असानी हो जब UPS से डैड होकर आता है तो उसमें सबसे पहली नदर हमारी जाती है इन फ्यूज के उपर यह पॉज इनको मैं कांटिनुटी पर चेक करूँगा यह पहले भी रिपेर हुए हुए हैं तो हम इनको दबारा से फिर चेक करेंगे यह देखें यह पहले रिपेर हुए थे लेकर अब यह डिस्कनेक्ट हो चुके हैं तो अब मैं क्या करूँगा इनको दबारा कनेक्ट कर दूँग यह दिखा देता हूं यह देखें यह बिलकुल यह मीटर बोह रहा है यहां पर नहीं बोह रहा है यह हलके हलके से यहां से डिसकनेक्ट हो गया है तो अब मैं क्या करूँगा कि इनको 12 से क्नेक्ट कर दूँगा ताकि UPS हमारा आन हो जाए बेदर यह होता है कि यह नहें लेकर लगाये जाएं नहें भी मिल जाते हैं लेकर हमारे इलाके से यह नहीं मिलते तो इसलिए हम इनको थोड़ा सा वैसी डिरेक्ट करके चला देते है तो अब मैं क्या करता हूँ इसको मैं डिरेक्ट कर देता हूँ यह पहले भी किसी ने डिरेक्ट करके चलाये थे लेकर उन्होंने थोड़े ज्यादा ब्रीक लगा दिये थे जिसकी वज़ए से यह दबारा खराब हो गया है तो अब मैं क्या करूंगा मेरे पास यह थोड़ आपकी ये fuse ना जले fuse का मक्सद ही यही होता है कि जब ये हमेशा जब आप wrong connection लगाएंगे तब ये fuse disconnect हो जाते है तो कुछ इस तरह से लगाने होते हैं कि ये load भी बरदाश कर जाएं और ज्यादा जल्दी ये blast भी ना हो और wrong connection लगाने से ये ही जले हैं ऐसा नहों कि आप ज्यादा बड़े लगा देंगे fuse तो फिर आपकी जो जब आप इसको wrong connection लगाएंगे तब भी ये disconnect नहीं होंगे तो फिर आगे आपके board कर ज्यादा नुक्सान हो सकता है ये देखें मैंने उस हिसाब से wires ली हैं कि जो अपना proper तरीके से काम करें और ज्यादा जल्दी ये blast भी ना हो overload होने की वज़ा से blast भी ना हो ये सिरफ और सिरफ खराब जब होंगे तो wrong connection लगेगा तो ये खराब होंगे एक और लगा दूँगा मैं इतियात की तोर पर तीन लगा दूँगा मैं चार वेसे लगे होते हैं लेकन मैं थीन ही लगाओंगा क्योंकर वायर का लगाना थोड़ा सा और होता है हमारा थोड़ा तो इसलिए हम बेज़िशे का वकर लगा देते हैं, आपने थोड़ा दियान में रहके इसको लगाना है के वायर ज्यादा मोटी भी ना हो और ज्यादा बरीक भी ना हो इसकी मैं सिंपल ट्रिक आपको बताता हूं कि यह वायर आपने कहां से लेनी है यह देखें जिए हमने फ्यूज लगा दिये तो अब हम क्या करेंगे इसको आन करके देखते हैं पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आपके पास कोई ऐसी वायर नहीं है कि जिससे आप यह फ्यूज बना सकते हैं तो यहां पर एक यह वाली अर्थ वायर लगी होती है यह देखें यह ग्रीन कलर की आप इसको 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 आपल लगा सकते हैं अब मैं क्या करता हूँ जी इसको करंट दे कर देखते हैं आया कि हमारा यूपियस आन होता है या नहीं यह देखें अभी यह पटासा आया इसमें तो इसका मतलब यह आन हो जाएगा यह देखें यूपियस आन हो गया जी बिल्कुल चोटा था फाल्ट था इतना ज्यादा बड़ा फाल्ट नहीं था इसमें यह एक चोटा सा काम आप घर में करके अपने हजार बारा सो रुपया की आप बच्चत कर सकते हैं इसी काम का सिर्फ आप जब मार्किट में लेकर जाते हैं कारीगर के पास तो वह आपसे हजार पंद्रा सो रुपया ले ले लेते हैं हलाएं करते हैं कुछ नहीं यह भी पहले किसी ने डिस्कनेक्ट किया हुआ तो हुए थे तो उन्होंने वायर के साथ ही वह लगा दिये थे लेकर वायर उन्होंने अच्छी नहीं लगाई